आप लोगों को इस प्रेजेंटेशन में में दिसम्बर 2020 का निफ्टी का क्या टॉप आंड बटम रहेगा वो काल्कुलेशन्स करके समझाओंगा आप सब लोगों को पता होगा स्मार्ट फाइनांस में बहुस तारे न्यू कंसेप्ट के उपर में रिसर्फ होता है और ये भी एक हमारा 2020 का निकला हुआ एक बहुत बढ़िया में थाड़े और इसी कॉंसेप्ट के उपर में बहुस तारे वीडियोज हमारे चानल में आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा हमारा जो यूट्यूब चानल है स्मार्ट फाइनांस का वेबसाइट खोले तो यहां पर यूट्यूब का आइकन मिलेगा तो वो जो हमारा यूट्यूब चानल है उसमें आपको बहुत सारे वीडियोज मिलेंगे जो भोलाटेलिटी इंडेक्स को लेके केसे टॉप अंड बटम कल्कुलेशन करे उसका एक्स्प्लानेशन्स उसमें है और बहुत सारे वीडियोज मिलेंगे पिछले महिने में भी उससे दिया गया था पिछले महिने के कल्कुलेशन्स था वो कल्कुलेशन्स से इस महिने के कल्कुलेशन में थोड़ा सा आपको अंतर देखने के लिए मिलेगा वू अंतर इस लिए क्योंकि इस महिने में जो मार्केट का coupled हो रहा यह कॉंटिनूउस णोर्ड में उसी त्रह का वी малень भी बगलाव आपको लत्यांपड़ेगा क्उन्स अंप्रेंड में जाएगा तो जब ट्रेंड में के continuity आता है तो हम different different cycles में इंट्री करते हैं तो हाँ आपको भी यह cycles पता चलेगा जब निफ्टी 7500 में था बहुत लोग सोच रहते हैं कि यह 5000 भी हो जाएगा अभी जब निफ्टी 13000 में हो रहा है लोगों का thought process यह बोला है यह 15,000 हो जाएगा तो वही अद्मी जो 7500 में 5000 को एम कर रहा था वही अद्मी अभी 13000 में 15000 आने का क्यूं आसा जता रहा है यह होता है different cycle में जब price एंटर करता है तो expectations उसी हिसाब से बन जाते हैं तो यही उसका answers मिलेगा तो अभी mathematical way में हम निफ्टी का top and bottom calculate करें उसके लिए क्या-क्या data points चाहिए वो देख लेते हैं जो data points हमें चाहिए वो data points क्या-क्या है तो पहले हमें निफ्टी का जो higher and lower values जो November 2020 में जो closing basis में यह निफ्टी spot data है निफ्टी spot का open high low close में लिया हूं closing basis में निफ्टी 13,055 में गया था 24 November में and closing basis में निफ्टी का low बना था 11,669 तो वह भी बना था 2 November तो यह दोनों dates आपको मिल गया यह prices भी मिल गया इसी तरह से हम लोग Wix का data भी download करेंगे और Wix का data निकालके हम यहाद पे जो closing basis में Wix 25.21 में गया था 19.12 में आया था नवेंबर के महिने में तो यही दो data को लेके Fibonacci ratio को यूज करके हम निफ्टी का जो top and bottoms का calculation करेंगे तो आप यह देख रहे हैं हमारा YouTube अगर आप हमारा YouTube चैनल में सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो सब्सक्राइब करते जिए तो यहाँ पर आप देखेंगे के बहुत सारे वीडियो मिलेगा अगले पांस दिन के लिए क्या बढ़िया स्ट्राटेजी रहेगा क्या का ट्रेंड परिवर्तन का दिन यह सारे बहुत सारे चीजिस मिलेंगे नवेंबर का top and bottom भी इसमें निकला गया था यही कॉंसेप्ट को लेके सितंबर का भी निकला गया था तो इस तरह से बहुत धर आपको विक्स को यह करके कैसे कैसे top and bottom निकला जाता है पिछले कुछ महिनों से महिनों का रेकर्ट साथ को यहां पर बिलेगा तो यहां पर हम लोग अभी चार डाटा पॉइंट्स लिए जो नवेंबर का higher price, lower price लिफ्टी का नवेंबर का higher weeks and lower weeks लिफ्टी का लेने के बार में अभी हम इसका calculation शुरू करेंगे तो शुरू करने से पहले हमें यह जो weeks मिला है इसको square root of 30 में divide करके इसको monthly weeks में convert करना है एक बार monthly weeks से आगया उसको हम price के साथ में multiply करेंगे और डिवाइड करेंगे 100 में तो यह monthly price range निकलेगा और इसी range को अभी फिवनास्टी का जो बड़े ratios है एक से जादा यानि कि यह सब को फिवनास्टी growth ratios बला जाता है या फिवनास्टी expansion ratio बला जाता है इन रेशियों के साथ में multiply करके यानि कि एक के साथ में 600 को multiply करेंगे उ तो इसी तरह से इसमें multiply करके price range निकालेंगे वही price range को जो 13,55 का हई से subtract करके buttons निकालेंगे यह सारे buttons आएगा अगर गिरता है तो यहां पर support find करेंगे तो उसी तरह से top निकालने के लिए जो lowest risk था और जो lowest price बना था November था वो दोनों लेके उसी process को repeat करेंगे square root of 30 में divide again उसको price range निकालें और यह सारे ratios को multiply करके price जो range होता है उसी को निकालके tops निकालेंगे यानि कि 11,609 में हम 407 को add करके यह top निकले तो यह सारे top भी निकल गये अभी जो दिक्कत है अभी क्या है अभी निफ्ती चल रहा है 13,199 या 200 में तो निफ्ती का यह level जब आ गया तो हमारा calculation तो बढ़ता है 13,298 अगर मांग दिजी यह 13,298 अचीव हो गया या उससे 50 पॉइंट उपर में चला गया यानि कि 13,350 हो गया तो उस समय में तो हम यह नहीं कर सकते कि हाँ अभी data sufficient नहीं है आगे कोई पहला cycle यानि कि जो यह जो uptrend शुरू हुआ यह cycle जो है यहाँ पे खतम होता है cycle 1 यहाँ पे खतम होता है यहीं से आपका जो है cycle 2 यह शुरू होगा यानि कि यह trend यहीं पे थमेगा नहीं अगर आगे जाता है तो cycle 2 में वो एंटर करेगा तो यह different cycles को जो होता है वो भी एक stock market में बढ़िया theory है जिसको cycle theory वला जाता है वो cycle theory में वो सारे चीज आपको पढ़ने के लिए मिलेगा क्योंकि 5 साल पहले निफ्टी तो 5 या 10 साल पहले 10,000 में था अभी 13,000 हो गया आगे 5 साल में वो 20,000 में होगा तो यह जो time cycle के हिसाप से price में बदलाव आता है उस सारे चीज आपको cycle theory में पढ़ने के लिए मिलेगा यह एक छोटा सा पहला साइकल 13,300 में हो गया अभी आगे 13,300 से आगे बढ़ेगा यानि कि 13,298 या अगर हम कर दे तो हम और कोई value change नहीं होगा इसको अगर बदल दे तो हमें जो भी values मिलेंगे यह आगे का top यानि कि 13,298 के उपर में जो top होता है वो होगा 13,762 13,800 ठाजी और यह दोनों का mid value यानि कि यह दोनों को मिला के divide कर दो दो में यह भी जो mid value है वो भी एक top बनेगा तो यह सारे tops होते हैं second cycle जब आप second cycle का top निकालेंगे उसी समय में आपको second cycle का bottom भी निकालना पड़ेगा second cycle का bottom है वो 13,55 से होगा ने तो यहां पर भी आपको 13,298 करना पड़ेगा यानि कि जब second cycle का बात आ गया तब दोनों price point बदल जाएंगे भीग सी सिर्फ बैठेगा तो यहां पर जो second cycle के calculations आप फिर से देख लेगे जो तो यहां पर जो हमारा था 11,609 यह 13,298 तक यह ट्रेंड शला 13,298 के उपर में जो भी प्रेंड होगा यह रहेगे major of trends और उसी तरह से major of trends जब एक बार calculate कर लिए तो आपको major downtrend री calculate करना पड़ेगा वो भी 13,298 से तो यही होते हैं second cycle के calculation second cycle खतम हो गया तो third cycle में आप calculate कर सकते हैं तो यह rarest case में आता है बट इस जो महने में हमें December के महिने में साय वो second cycle का calculation करते second cycle का top को follow करना पड़ेगा तो यह है calculations December का पहले का जो भी calculation है यहां पर दिया गया है August का September का October का यह सारे महिनेों का top and bottom calculations दिया गया है अभी कि इस महिना December 2020 में यह top and bottom calculations को सिखिए देखिए यह काम करता है नहीं तब जाके इस method का accuracy आपको पाचलेगा अगर आप स्टोक मार्केट में कुछ इसी तरह का mathematical concept को पढ़के समझना चाहते हैं यानि कि अगर आप चाहिए candlestick भी पढ़ों बट वहां पर भी एक science मुझे पता चलना चाहिए कि जभी भी हमारा candlestick का patterns बनता है यानि कि जो भी बनता है उसका पीछे में क्या mathematics है चाहे वह spinning top हो चाहे वह कोई dogy formations हो या चाहे वह कोई भी आपको जो भी patterns बनेंगे जितने भी patterns है उसके पीछे में mathematics क्या है तो वह हमारा technical courses में आपको मिल जाएंगे जितने भी technical courses है यहां पर यह तीनों technicals में मिल जाएगा इलियर्ट वेफ का rules क्या है उसमें कैसे पढ़े सिखे तो उसको भी इलियर्ट वेफ के course में मिल जाएगा WT ज्यान का तो fantastic courses है इसे square of nine का कैसे निकला उसको काम पर कैसे लगाए वह सारे चीज इसको यहां पर मिल जाए futures and options में कैसे काम करें options में hedging कैसे करें options का जो स्ट्राटेजी कैसे बनाए यह बारे मिस रहनना चाहते हैं तो यह भी एक courses है और उसी concept के उपर में आधारी बहुत सारे software से जो इतने महेंगे नहीं होते हैं हमारे वह बहुत बाकी software से बहुत कम दाम में मिलते हैं इनका efficiency उससे बहुत ज्यादा होता है क्योंकि यह सब new concept के उपर में आधारी थे तो यह सारे software की हमारा जो द्राडे के हैं option strategy के हैं यह भी आप अगर चाहें तो इसको प्रफ्योर कर सकते हैं तो यह जो product से इसके बारे में अगर आपको कुछ queries होता है तो यह जो उपर दिए गये नंबर से कोई भी एक नंबर में आप call करके पूछ सकते हैं तो अगर कुछ queries है कुछ product लेना चाहते हैं तो इसके उपर में आप हमें call करके पूछ सकते हैं इस वीडियो अगर अच्छा लगा तो आपने दोस्तों के साथ में share कीजिए अगर आप हमारा जानेल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो एक सब्सक्राइब भी करते हैं तैंक यू फेरी मॉच थैंक यू फर यू टाइम आइंड डिसमबर में इसी प्लेथर्ड को परकिए देखिए कि यह जो रेडिंग्स दिया गया यह कितना दूर तक साही है उसके बाद में अगर अच्छा लगता है तब जाके आप उसको अपने ट्रेड में उसको यूज कीजिए थैंक यू फेरी मॉच थैंक यू पर यू टाइब